इंडियन स्टूडेंट्स लाखों रुपए के उधार लेके यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, यूके, कनाडा जैसी कंट्रीज पढ़ने के लिए जाते हैं, मगर एक ऐसा देश है जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को भी फ्री में वर्ल्ड क्लास एजुकेशन देता है और वो है Germany, जिसकी एक यूनिवर्सिटी के अंदर मैं खड़ा हूँ, जहाँ पे एडमिशन हुआ है मेरी नीस रक्षिता मनोचा का, जो कि यहाँ पे फ्री में पढ़ने के लिए आई है। और आज की वीडियो में हम इसका पूरा PROCESS इस यूनिवर्सिटी में पहुंचने का शुरुआत से लेके एंड तक डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि आप या आपकी फैमिली में कोई भी एवरेज इंडियन स्टूडेंट कैसे फ्री में आके Germany में पढ़ सकता है। किया हूँ, मगर एक डिस्क्लेमर ये कि जिन लोगों ने रेगुलरली मेरे व्लॉग्स पिछले 20-25 जब से हम Germany के लिए चले हैं फॉलो किए हैं, उनको थोड़ा सा कंटेंट इस वीडियो में रेपिटेटिव लग सकता है क्योंकि कई पार्ट्स में हमने इन्फॉर्मेशन शेयर करी हुई है। मगर इस वीडियो का पर्पज़ है सिंगल शॉट एक वीडियो में पूरी Germany में आने पढ़ने उसकी कॉस्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन शेयर करना, जो कि आप अगर खुद देख चुके हैं तो एटलीस्ट अगर आपकी फैमिली में आप या कोई और आना चाह रहा हो तो उनके साथ ये वीडियो शेयर कर सकते हैं, जिसमें मेरी भतीजी का Germany आने का भाई स्टार्ट टू बॉटम एक्सपीरियंस जो है हम सारा आज शेयर करने वाले हैं। मोस्ट वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन, वेबसाइट जहां उसने अप्लाई किया, प्रोसीजर्स, टाइम और कॉस्ट, सारी इन्फॉर्मेशन के साथ। हाँ जी रक्षिता, सबसे पहले तो ये बताओ आपकी पढ़ाई कितनी है, क्योंकि एक चीज़ ये बता दूं, ये बैचलर्स करने आई है, मास्टर्स नहीं, जो कि आमतौर पर लोग समझते हैं, क्योंकि पैसे इतने लग जाते हैं बाहर फीसों के, एक बंदा कहता है बैचलर्स इंडिया में कर लूँ, मास्टर्स बाहर, बट ये बैचलर्स के लिए आई, तो क्या क्या पढ़ाई करी हुई है?
Uh, मैंने ट्वेल्व इयर्स की स्कूलिंग करी है।
टेंथ प्लस टू, टेंथ में कितने परसेंट आए और ट्वेल्थ में, कॉमर्स में विद या विदाउट मैथ्स?
Ten plus two, eighty five, ninety two, कॉमर्स में विदाउट।
बहुत बढ़िया, शाबाश, बहुत बढ़िया किया, मेरे बस की नहीं थी मैथ्स, उसके चक्कर मेरे बाकी नंबर कम हुए थे।
बट अब मेरे को मैथ्स पढ़नी पड़ेगी।
अच्छा यहाँ पे चलो ठीक है, कोई बात नहीं, यहाँ तक तो पहुंच गए।
<laughs> जैसे इंडिया में टेन प्लस टू होता है, वैसे यहाँ पे टेन प्लस थ्री होता है। यहाँ पे थर्टीन इयर्स की स्कूलिंग होती है, उसके बाद आप बैचलर्स में एडमिशन ले सकते हो।
Okay,
But I did my first year from India, you can do your thirteen year here also.
हाँ अच्छा, मतलब फर्स्ट ईयर जो है, इस कहने का मतलब है कॉलेज का, तो कॉलेज की एक साल की पढ़ाई आपको वहाँ करनी पड़ती है, जिसके साथ साथ इसने की जर्मन सीख ली, जिसमें ए टू कोर्स तक कर लिया लेवल तक। तो ये दिल्ली पढ़ा कॉलेज जाती थी, साथ में जर्मन की क्लास भी ले आती थी। मगर मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये कि यहाँ पे पढ़ने के लिए जर्मन लैंग्वेज आनी ज़रूरी नहीं है, क्योंकि जो कोर्स है वो इंग्लिश में सिखाया जाएगा। ये चीज़ जो है आगे, मगर जर्मन इनकी यूनिवर्सिटीज़ में कुछ कोर्सेज में कवर्ड है ना आगे।
Uh, मेरी यूनिवर्सिटी में जर्मन कोर्स भी है, लाइक ये स्टूडेंट्स को जर्मन भी सिखाते हैं।
ओके,
और अभी फर्स्ट सेमेस्टर में तो हमारे सारे कोर्स इंग्लिश में ही हैं, सब्जेक्ट्स बेसिकली।
हाँ हाँ,
और सेकंड सेमेस्टर से हमारे लाइक फाइव सब्जेक्ट्स इंग्लिश में है और एक सब्जेक्ट जर्मन में भी है।
तो धीरे धीरे आप सीख जाओगे।
या
मगर मेरे कुछ फ्रेंड्स ऐसे ही आज से एक बारह साल पहले, एक आज से पाँच साल पहले Germany में आए थे, उन्होंने फ्री में एजुकेशन करी, एक ने मास्टर्स, दूसरा भी मास्टर्स कर रहा है, एक एमबीए करने आया, और वो पढ़ते पढ़ते यहाँ पे जर्मन सीख गए और अब साथ साथ जॉब भी कर रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि जब उनको जॉब करनी थी वाइल बीइंग अ स्टूडेंट तो उनको ऐसी जॉब मिल जाती थी जिसमें बिना जर्मन के काम चल जाए, मगर थोड़ी बहुत बंदा अगर सीख ले तो उसकी अपनी हेल्प होती है आगे लॉन्ग टर्म।
बड़ी हर किसी को तो नहीं बुला लेते होंगे। अभी पब्लिक यूनिवर्सिटी में एडमिशन होता है, यानी सरकारी फंडेड, तो उसके लिए एलिजिबिलिटी होती है। तो आपके मार्क्स तो आपने बताया बहुत बढ़िया आए हैं, तो ये कैसे कैलकुलेट करते हैं कि भाई किस हिसाब से यहाँ पे होता है कि कितने परसेंटेज हो, परसेंटेज बताते हैं आपको?
या Uh, नहीं, इंडिया में जैसे परसेंटेज होती है, यहाँ पे जीपीए होती है और on a scale of five my GPA was four point six.
ओके।
या <laughs>
Okay, तो फिर तो आपका एडमिशन होना ही था। मगर मेरी एक फ्रेंड है, उसकी सिस्टर का भी एडमिशन हुआ और उसके नंबर इतने बढ़िया नहीं थे, डिसेंट थे but not as amazing, और उसका फिर भी हो गया।
अब जी ये बताओ कि चलो मान लो नंबर भी आपके आगे, एलिजिबिलिटी भी आपको पता लगी क्या है, अब PROCESS क्या है अप्लाई करने का कि भाई मैं कहूँ कि मैंने Germany में पढ़ना है, तो जिसकी मेन रीज़न तो यही है कि भाई एक तो ट्यूशन फीस फ्री है, तो अब मैं कहूँ अब पहला स्टेप क्या होना चाहिए?
बेसिकली पहले मैंने बहुत शॉर्ट लिस्ट करा था, it took me one year to prepare all the stuff.
जिस साल ये जर्मन सीख रही थी। ओके
या uh, मैंने शॉर्ट लिस्टिंग करी यूनिवर्सिटीज़ की। There are like various websites and YouTube channel.
ठीक है, ठीक है,
The main website is D A A D dot D E
hmm, okay, डाड dot D E, D E German का जो यहाँ पे डॉइचलैंड बोलते हैं Germany को, तो जैसे हमारे इंडिया का डॉट इन है वैसे यहाँ का डॉट डी ई है।
Deutschland.
ओके, तो उस पे जाके फिर आप अपना कोर्स वगैरह, आप अपनी प्रोफाइल कोर्स वगैरह एंटर करते हो कि आपने क्या पढ़ाई करी और आपके इंटरेस्ट क्या है, उस हिसाब से ये आपको यूनिवर्सिटी।
Basically हम वहाँ फ़िल्टर कर सकते हैं लाइक कि अगर हमें प्रोग्राम जर्मन टॉट में पढ़ना है, इंग्लिश टॉट में पढ़ना है और लाइक हमारा प्रेफर्ड कोर्स कौन सा है, हमें बैचलर्स करनी है, मास्टर्स करनी है, तो वो आप फ़िल्टर करोगे तो वो आपको सारी यूनिवर्सिटीज़ दिखा देगा आपकी चॉइस की।
अच्छा, हाँ, ओके, ठीक है। और मास्टर्स और बैचलर्स की कुछ रिक्वायरमेंट अलग अलग होती हैं?
तो बैचलर्स में मेरी रिक्वायरमेंट थी कि मैंने आइल्ट्स दिया था, इंग्लिश इंग्लिश एग्ज़ाम एंड
हाँ हाँ, ठीक है। उसमें बैंड कितने चाहिए होते हैं?
हर यूनिवर्सिटी की अलग अलग होती है, लाइक सिक्स से स्टार्ट होती है और सेवन, सेवन पॉइंट फाइव बट
ओके, हाँ हाँ, ठीक है। ये हो गया बेसिकली इंग्लिश का एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, जिसमें आपकी रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग और स्पीकिंग स्किल्स को टेस्ट किया जाता है। किसने भी अगर बाहर जाने के बारे में सोचा होगा तो उसको इसके बारे में पता होगा।
या
आइल्ट्स होगी नंबर वन रिक्वायरमेंट, और इस और इसके अलावा ये तो बैचलर मास्टर दोनों के लिए कॉमन होगी।
और जर्मन टॉट प्रोग्राम्स में वो जर्मन भी मांगते हैं लाइक सी वन लेवल तक।
इसके अलावा हम्म, अच्छा, ठीक है। और इसके अलावा
इसके अलावा एक एप्टीट्यूड टेस्ट दिया था मैंने।
ओके, वो test A S, okay, T E S T A S, एक एप्टीट्यूड टेस्ट है जो आपको क्लियर करना होता है, और उसके लिए आपको कितने मार्क्स और कितनी वो चाहिए होती है?
मिनिमम स्कोर कुछ नहीं है, बस हंड्रेड से ऊपर स्कोर करो तो it is better.
अच्छा, okay, hundred is nice to have, ठीक है।
या
और ये करने के बाद जो है तीसरा, और इसके अलावा और कुछ?
इसके बाद वीज़ा की एक रिक्वायरमेंट होती है, एपीएस सर्टिफिकेट।
ओके, जो आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करते हैं, जैसे कनाडा के केस में डब्ल्यू ई एस होता है, जिसमें आपकी सारी डॉक्यूमेंट्स मेल होके इस बॉडी को जाते हैं, वो आपकी पढ़ाई वेरीफाई करते हैं कि आपने बैचलर्स, मास्टर्स, कौन सी क्या एजुकेशन जो भी करी है उसके वो जाए।
वेरीफाई करते हैं।
बाकी मास्टर्स की एक और रिक्वायरमेंट बताई थी कि कुछ वर्क एक्सपीरियंस भी काउंट करता है,
हाँ, जो टॉप की पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ हैं वो वर्क एक्सपीरियंस भी मांगती हैं और बैचलर्स में अच्छे लाइक CGPA.
मांग सकती हैं कि मास्टर्स में आपने अच्छे मार्क्स मांग।
ओके चलो जी, अब मान लो हमारे एलिजिबिलिटी के डॉक्यूमेंट्स भी हमने पूरे कर लिए, आइल्ट्स के टेस्ट के रिजल्ट आ गए, सब आ गया, अब टाइम आ गया अप्लाई करने का। तो अप्लाई करने के लिए जैसे कनाडा में तो ये होता था कि हर यूनिवर्सिटी पे इंडिविजुअली जाके आप अप्लाई करो, सौ डॉलर की वो फीस मांगता था। यहाँ पे क्या सिस्टम है पर यूनिवर्सिटी, इधर क्या है?
बेसिकली जब मैं शॉर्ट लिस्टिंग कर रही थी तो मैंने हर यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे देखा था।
है ठीक है, Uni assist, ठीक है, ठीक है,
There is a portal uni assist. Uni assist हम यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे मेंशन होता है कि वो आपकी एप्लीकेशन कहाँ से लेंगे, या तो यूनी असिस्ट से लेंगे या directly through the website.
हाँ। ठीक है, ठीक है,
Okay, so I apply to seven universities और फोर की आई थिंक यूनी असिस्ट थी और थ्री की डायरेक्ट वेबसाइट पे।
अच्छा, हाँ, ठीक है,
एंड यूनी असिस्ट पे अप्लाई करने के लिए हमें कुछ पे भी करना होता है, बट वेबसाइट पे इट्स ऑल फ्री.
ओके। मतलब यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से फ्री है। यूनिअसिस्ट पे कितनी फीस होती है?
फर्स्ट एप्लीकेशन की they charges around seventy five euro and after that twenty twenty और I don't know the amount.
okay, अच्छा ठीक है, फिर फिर भी बहुत कम है, मतलब कनाडा में जो पैसे भरते रहे लोग उसके मुकाबले तो।
बाकी जी बारिश इतनी तेज़ हो गई है तो इसलिए हमको थोड़ा सा बीच में पॉज लेनी पड़ गई। और ये पॉज लेके मैं आपको एक बहुत बढ़िया चीज़ बता दूं, वो ये कि अब ये यहाँ पे आई तो उसको थोड़ा सा ये हो गया कि यार मेरा ना जो इंडियन में सारे सीरियल्स वगैरह देखते रही हूँ या वेब सीरीज़, डॉक्यूमेंट्रीज़ और वहाँ की सारी प्रेफरेंसेस अब यहाँ पे आके वो सब कुछ छुट गया, क्योंकि वो वेबसाइटें चलती नहीं है ना, आईपीएल के मैच या चलेंगे ना कुछ। तो सबसे पहले आते ही मैंने इसको सेट करके दे दिया Surfshark वीपीएन, जो कि बेसिकली एक वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क होता है, जिस ऐप के थ्रू आप अपनी जो लोकेशन है ना अपने भी डिवाइस की वो चेंज कर सकते हो। तो आपको उसको ऐसा लगता है कि आप ऐसे Germany में मगर हो आप इंडिया में। अगर आप इंडिया में हो तो आप किसी भी और कंट्री की लोकेशन डाल के वहाँ का कंटेंट देख सकते हो और वो अनलॉक हो जाता है। बट इसके अलावा वीपीएन आपकी सारी ऑनलाइन एक्टिविटी को एनक्रिप्ट करके आपको ऑनलाइन प्राइवेट और सिक्योर रहने में भी बड़ी हेल्प करता है। और अगर आप अभी तक यूज़ नहीं कर रहे हैं तो Surfshark वीपीएन मैं हाईली रिकमेंड करूँगा, जो कि एक ऐसा इकलौता वीपीएन है जो सिर्फ आप एक अकाउंट से अनलिमिटेड अपने डिवाइसेस पे चला सकते हैं। और अगर आप मेरा कोड टीडी फैमिली यूज़ करेंगे और जो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है उसको यूज़ करते हैं तो आपको ऐसा अनबिलीवेबल ज़बरदस्त डिस्काउंट मिलेगा कि आपको देख के एक बार को झटका लग जाएगा कि यार इतना सस्ता और इतना भारी डिस्काउंट कैसे मिल सकता है। तो उसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। थर्टी डे मनी बैक इसके अंदर गारंटी है, so there is no risk trying it.
अब जी हम जा रहे हैं इसकी यूनिवर्सिटी की जो कैफेटेरिया है ना, वहाँ पे बैठने के लिए थोड़ी रिकॉर्डिंग वहाँ कर लेंगे, बारिश बहुत ज़्यादा है। बाकी हमने पूरी एक बड़ी डिटेल सीरीज़ बनाई है इसके आने से लेके यहाँ तक सारा कि कैसे हमने इसका अपार्टमेंट वगैरह देखा, कैसे घर सब फाइनलाइज किया, तो भी आप देख सकते हैं। मगर आगे थोड़े वीडियो के शॉर्ट में आपको इसकी अकोमोडेशन और यहाँ के खर्चे भी बता देता हूँ।
Here.
This way, okay okay, hold this.
पीछे जी बहुत बड़ा इसका ना कैफेटेरिया है, वहाँ बहुत सारे स्टूडेंट बैठे हुए हैं। यहाँ पे बूफे लगता है खाने वाने का, और स्टूडेंट्स के लिए जो प्राइसेस है ना वो बहुत अच्छे और बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड प्राइसेस हैं।
थोड़ा सा मेरे को भी देख के लालच आ गई, मगर नॉन स्टूडेंट्स के लिए अलग रेट है। एनीवेज, अब हम आके यहाँ पे बाकी की काम की बात करते हैं जो आपके लिए यूजफुल है। तो आपने बताया कि आपने सात यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई किया था, मगर ये बताओ कि अप्लाई करने के बाद टाइम कितना लगता है वेट का कि जवाब आए कि आपका एडमिशन हुआ है कि नहीं?
कई यूनिवर्सिटीज़ तो एक हफ्ते में रिप्लाई कर देती है, दो तीन दिन में भी, और कई में तो महीने लगते हैं क्योंकि वो आपको वेटिंग लिस्ट में डाल देती हैं।
ओके, अच्छा, ओके, डिपेंडिंग की यूनिवर्सिटी की डिमांड या रिक्वायरमेंट या उस टाइप पे उसके ऊपर लोड कितना है।
हम्म।
ये जो यूनिवर्सिटी है जो आपने फाइनली चूज़ की, यूनिवर्सिटी ऑफ फुल्डा, जो कि बड़ा ही अमेजिंग शहर है, मैं आपको कुछ शॉर्ट्स में दिखा सकता हूँ। अगर आप हमारी सारी वीडियोज़ इस सीरीज़ की फॉलो करो तो आपको यहाँ आने का प्रोसेस सब कुछ दिख जाएगा इसके अंदर। बट इसने कितना टाइम लगाया?
One week.
One week. One week में आ गया था इसका रिप्लाई कि आपका एडमिशन हो गया। तो अब इसके साथ एक चीज़ और हुई थी जो मैं आपको बताता हूँ, वो ये कि साथ में से पहले ये बताओ रिजेक्शन आई किसी यूनिवर्सिटी में से?
एक में से आई थी क्योंकि आ, वो ए टू का सर्टिफिकेट मांग रहे थे मुझसे और मेरे पास आ, मेरे पास सिर्फ कंफर्मेशन लेटर था कि मैंने पार्टिसिपेट करा है कोर्स में।
हम्म, अच्छा, ओके,
मेरे पास गोएथे का सर्टिफिकेट नहीं था कि मैंने एग्ज़ाम भी दिया,
अच्छा, तो आपने सिर्फ वो कोर्स किया, उसका एग्जाम नहीं दिया आपने, तो वो यूनिवर्सिटी उसका कोर्स मांग रही थी, वो सर्टिफिकेट मांग रही थी कि आपने एग्जाम।
एग्ज़ाम नहीं दिया था मैंने। सर्टिफिकेट मांग रही थी कि हाँ।
अब जी वापस आ जाते हैं इंटरेस्टिंग बात पे। तो इसने जब यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई किया तो कुछ यूनिवर्सिटीज़ से जब एकदम अप्रूवल आ गया, जैसे ये वाली थी, तो इसके पास दो यूनिवर्सिटीज़ की हाँ आ चुकी थी और तीसरी की ये वेट करती यूनिवर्सिटी ऑफ हैमबर्ग की, जहाँ पे इसका मन था, इट वाज टॉप प्रायोरिटी कि मैंने वहाँ पे एडमिशन लेना है।
हाँ,
मगर अब वहाँ से रिप्लाई आई नहीं और फुल्डा वाली जो अभी है इसकी डेडलाइन ख़त्म हो रही थी एक्सेप्ट करने की, एक्सेप्ट करने की।
मतलब एक्सेप्ट करने की, एडमिशन एक्सेप्ट करने की,
तो इसने कहा कि यार पता लगे वहाँ से भी ना हो यहाँ से भी जाऊँ, इसने ये वाली एक्सेप्ट कर ली कि जब उसकी वापस आएगी तो ये छोड़ देंगे, देखेंगे। मगर जैसे ही इसने ये वाली एक्सेप्ट करी, ऑटोमेटिकली ये सिस्टम से आउट, और ये हो गया कि भैया अब आप कहीं और एक्सेप्ट नहीं कर सकते।
मतलब सब जगह से एलिमिनेट हो गया।
हाँ, सब जगह से एलिमिनेट। तो इसीलिए अब यूनिवर्सिटी ऑफ फुल्डा में, बट अब यहाँ आने के बाद इसका यही है, आई हैव ज़ीरो रिग्रेट्स कि
बट या मेरे को कोई रिग्रेट नहीं है सिटी में आने का, क्योंकि मेरे को यहाँ के पता लगा कि हामबर्ग एक तो इतनी स्नोफॉल वगैरह है वहाँ पे, और it's like, और वो बहुत पॉपुलर सिटी है जैसे फ्रैंकफर्ट वगैरह।
स्नोफॉल क्योंकि नॉर्थ में है ऊपर, हाँ वो बहुत बिजी रहती हैं, उसकी वजह से महंगाई बढ़ जाती है, वहाँ पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट में भीड़ बढ़ जाती है।
बट हाँ, महंगाई बहुत है।
यहाँ पे छोटा शहर है, पंद्रह बीस मिनट के अंदर बंदा एक कोने से दूसरे कोने आराम से कम्युनिकेट कर सकता है।
या
It's really good and convenient.
मतलब अभी जैसे हम फ्रैंकफर्ट में भी थे तो मुझे वो देख के लगा कि ये बहुत सही जगह है पढ़ने के लिए, बट मास्टर्स के लिए और जॉब के लिए तुम वहाँ पे जा सकते हो, बट पढ़ने के लिए अगर मैं इनिशियली यहाँ आई हूँ तो वो ये काफ़ी सही जगह है, बहुत सही जगह है।
हाँ हाँ, पढ़ने के जा सकते हो। हाँ, सही जगह। छोटे शहर बढ़िया रहता है। जो मेरा दूसरा फ्रेंड है, बारह साल वो Germany में रहा है, उसने भी छोटे शहर से ही एजुकेशन अपनी की थी और जॉब्स मिल जाती है, मगर उसका आगे जब जैसे जैसे पढ़ाई शुरू हो रही पता लग जाएगा। ये अपनी पहली जो है क्लास क्लास का ओरिएंटेशन सेशन कल लेके आई है और हम्म,
यहाँ पे दो सेमेस्टर्स होते हैं, summer semester and winter semester, और जो मोस्टली कोर्सेज होते हैं वो विंटर सेमेस्टर में होते हैं, और मैं समर सेमेस्टर में आई हूँ।
हम्म, ओके। बाकी सेमेस्टर से याद आया, यहाँ पे सेमेस्टर फीस होती है जो कि दी जाती है, हाँ, सेमेस्टर कंट्रीब्यूशन जो कि कितनी थी?
कंट्रीब्यूशन I N R thirty thousand
I N R thirty thousand समझ लो तीन सौ तीन सौ यूरो के आसपास। और उसके अंदर जो है ना आपका पूरा Germany भर का पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है, जो एक्सक्लूडिंग हाई स्पीड जो आई सी ट्रेन होती हैं वो इंक्लूड होता है। तो बंदा कहीं भी इधर उधर जाना चाहे excluded होती हैं।
excluded
वो हाई स्पीड वाली ट्रेन, लोकल ट्रेन, ट्रैम, बस, सो जो भी पहले सिर्फ स्टेट में होता था, अब पूरी कंट्री वाइज उन्होंने दे दिया है, जो आपको छः महीने के एवज में देना होता है। अदरवाइज यही अगर आप कनाडा वगैरह से कंपेयर करो तो बैचलर में अठारह उन्नीस हज़ार कनेडियन डॉलर और मास्टर में कई बार आठ नौ हज़ार डॉलर पर सेमेस्टर तक की फीस जाती है। यूएस का हिसाब लगा लो और ज़्यादा, और अगर ऑक्सफोर्ड जाना हो तो फिर मेरे ख्याल से तीस चालीस हज़ार पाउंड है छः छः महीने की।
अब ये बताओ जी, यही सारे डॉक्यूमेंट्स जो आपने यूनिवर्सिटी के लिए थे, यही इनका बंडल बन के जाएगा यूनिवर्सिटी की एक्सेप्टेंस लेटर ऐड करके वीज़ा अप्लाई करने के लिए। अब उसके लिए इनके अलावा जो डॉक्यूमेंट हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, कुछ और चाहिए होता है?
A P S certificate और blocked account confirmation letter
हाँ, blocked account confirmation letter, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये बेसिकली फाइनेंशियल गारंटी है कि Germany की सरकार आपसे लेती है कि आपके पास इतना पैसा है कि आप उनके देश आओगे तो फीस तो है नहीं, मगर आप अपने लिविंग एक्सपेंसेस उठा पाओगे। तो ये आपसे तकरीबन एक हज़ार यूरो यानी कि तकरीबन दस लाख रुपए हो गए जो है आपसे रखवा लेते हैं।
दस लाख।
एक हज़ार, दस हज़ार यूरो, दस हज़ार यूरो, दस हज़ार यूरो आपसे रखवा लेते हैं।
दस हज़ार।
और उसके बाद eleven two zero eight दस हज़ार।
eleven two zero eight तो ये दस साढ़े दस लाख रुपए है।
और उसके बाद हर महीने आपको यहाँ पे आपका जो बैंक अकाउंट खुलेगा, जो आप यहाँ आके अपनी कागजी कार्रवाई पूरी करने के बाद खुलवाओगे, उसके अंदर रिलीज करते रहेंगे। ये एक सेटिस्फैक्शन होती है गारंटी गवर्नमेंट को कि आपके पास हर महीने 800-900 डॉलर यूरो जो है आने वाले हैं आपके बैंक में, तो आप अपने खर्चे उठा पाओगे और सरकार के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होगे। कनाडा में भी ऐसी चीज़ होती है जिसको जीआईसी बोलते हैं। इसके लिए फिर गवर्नमेंट को ना आपसे आपके सारे फाइनेंशियल रिकॉर्ड और ये सब नहीं मांगना पड़ता। सरकार कहती है इकट्ठा इनसे पैसा लेके हमारे बैंक में रखवा लो, इनको हर महीने महीने करके हम देते रहेंगे। तो ये बड़ी एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो कि एक रिक्वायरमेंट है वीज़ा अप्लाई करने के अलावा रक्षिता ने मेरे को बताया कि एक हेल्थ इंश्योरेंस भी करवाना होता है यहाँ पे आने के लिए, और एक्सपैट्रियो करके जो है एक बॉडी है जो कि आपकी जीआईसी रखती है, जीआईसी सॉरी ये ब्लॉक्ड अकाउंट रखती है, जिसको आप पैसे देते हो और वो ब्लॉक्ड अकाउंट में रख लेते हैं और वही आपको जो है हेल्थ इंश्योरेंस भी ऑफर कर देते हैं, तो बंदा वहीं से ले ले।
ब्लॉक्ड अकाउंट
तो this is also an important requirement होता है।
उनका वैल्यू पैकेज होता है कि वो हेल्थ इंश्योरेंस और ब्लॉक्ड अकाउंट साथ में देते हैं।
तो ये भी वीज़ा के लिए। बाकी आपका visa कितने टाइम में आ गया था?
ये भी visa nine days
nine days के अंदर जी है वीज़ा आ गया था। अगर आपके पेपर वगैरह पूरी फाइल लगी हो, बस कई बार वीज़ा के लिए ना अपॉइंटमेंट लेने के लिए टाइम लग जाता है, तो इसलिए वो थोड़ा सा मार्जिन बंदे को देखना चाहिए, क्योंकि वीज़ा तभी आएगा ना जब यूनिवर्सिटी के पास पहुँचे, एम्बेसी के पास पहुँचेगा, और वो तब पहुँचेगा जब आप अपॉइंटमेंट लेके उसको जमा करा के आओगे दिल्ली में वीएफएस में। वीज़ा की फ़ीस कितनी होती है?
seven to eight thousand I N R
I N R. और यहाँ पे काम करना कितना अलाउड है?
यहाँ पे पर वीक ट्वेंटी आवर्स काम करना अलाउड
वही कनाडा वाला सेम। और जब यहाँ पे ब्रेक चल रही हो, जैसे यूनिवर्सिटी तीन महीने के लिए बंद है, उन दिनों में फोर्टी आवर्स पर वीक काम कर सकते हो।
forty hours. It's twelve euro per hour.
Internet पे बता रहे हैं। चलो ठीक है, जब लगेगी तब देखेंगे कि एक्चुअली मिलता गया। ये पीछे वैसे मेंसा है, कैंटीन हो गई, और इस तरफ हो गया जो है ये क्या भाई, ये लाइब्रेरी है बहुत बढ़िया वाली।
लाइब्रेरी.
इधर जो है कहीं क्लासेस वगैरह होती हैं, और इस तरफ जो है इसका अपार्टमेंट है यूनिवर्सिटी की बॉडी के अंदर ही, जो हमको बड़ी लकीली मिल गया। मगर अगेन ये सारा PROCESS हमने जो ये यूरोप सीरीज़ बनाई है, इसको यहाँ पे आने की, इसका वीज़ा क्लियर करके बाहर निकलने की, कैसे ये इसके फादर मैम सारे यहाँ पे आए, जब तक इसका रूम ढूंढ रहे थे हम कैसे यूरोप वगैरह घूमने गए, वो सब इंक्लूड है। उसका लिंक मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। अब जी ज़रा हम इसके अपार्टमेंट की तरफ चल रहे हैं, मगर ये एक बात बताओ जी कि आपको यहाँ पे पहुँच के फीलिंग एक्सपीरियंस कैसा आ रहा है अभी तक?
बस खाने की याद आ रही है।
<laughs> खाने की याद आ रही है, ठीक है।
क्योंकि लाइक लोग अच्छे हैं।
हाँ
अ, ठीक है अब मैं ट्वेंटी एट को आई थी यहाँ पे और अब मेरे को फिफ्टीन डेज हो गए हैं यहाँ पे आए हुए।
हाँ अच्छा
तो लोग अच्छे हैं, अपार्टमेंट अच्छा है और हम्म, सब बढ़िया है।
ओके ठीक। तो जी ये हो गई लाइब्रेरी की बिल्डिंग, ये भी यूनिवर्सिटी की बिल्डिंग है, और वो जो पीछे आपको बिल्डिंग नजर आ रही है, वो सामने जो खिड़की दिख रही है, as a matter of fact ये मैडम का अपार्टमेंट है। इतना बढ़िया लोकेशन। बाकी जी ओरिएंटेशन ट्रिप पे भी इनको काफ़ी मौज वॉज कराई है, हाइकिंग भी ले गए थे नए स्टूडेंट्स के साथ, जो है बॉन फायर पार्टी भी हुई है। और मैडम बता रही हैं कि कल इन्होंने साइन अप किया बास्केटबॉल कोर्स के लिए, तीन महीने का बास्केटबॉल कोर्स, और फीस कितनी लगी है उसकी?
या पंद्रह यूरो।
फिफ्टीन यूरोज ओनली, पाँच सौ रुपये महीना।
बहुत कोर्सेज थे यहाँ पे, like dance, self defence, badminton, मतलब ए टू जेड पूरी लिस्ट थी।
अच्छा
Approx one fifty like courses थे।
ओके,
स्पोर्ट्स में योगा, डिजिटल योगा, बहुत सारे थे।
अरे वाह,
मेरे को आधों के तो नाम भी नहीं पता थे और वो पंद्रह मिनट में बुक हो गए थे। लाइक मुझे बैडमिंटन भी करना था और वो बुक हो गया था, तो इसलिए मेरे को बास्केटबॉल लेना पड़ा।
अच्छा, ओह वाह। बाकी एक और पर्सपेक्टिव दे दूं, ये ना पीछे कोर्ट जहाँ से हम बात कर रहे थे, तो ये जो है ना ये आ गई इसकी अपार्टमेंट वाली बिल्डिंग। और एक ही चीज़ और बता रही थी कि क्योंकि अभी ओरिएंटेशन कोर्स पे गए ना, तो इतने सारी कंट्री से इंटरनेशनल स्टूडेंट्स आते हैं ना यहाँ पे पढ़ने के लिए, कि इसके बहुत सारे myth, stereotypes about different cultures, different religions कितने ब्रेक हो गए, क्योंकि इतने सारे लोगों से मिलना जुलना और वो सब। अब मेरा कैमरा भीग जाएगा भैया, अंदर चलो। ये बिल्डिंग में किस्मत बड़ी अच्छी थी जो रूम मिल गया। अभी बस मैडम का फर्नीचर वगैरह आना ही है, तो अभी हमने बस यहाँ लाके सामान डंप किया है और हम ऊपर आए ही हैं तो इतनी बढ़िया धूप निकल आई है। अभी तक हम बाहर जो है गड़बड़ वाले मौसम में लगे हुए थे। ये यहाँ से जी शानदार व्यू, और हीटर यहाँ पे थोड़ा सा इसको भी ऑन कर देते हैं, ठंड ज़्यादा हो गई है।
और आ, हमारी जब ओरिएंटेशन हुई थी हमारा कैंपस टूर हुआ था तो बता रहे थे कि डिपार्टमेंट ऑफ बिजनेस की सारी क्लासेस उसी बिल्डिंग में होंगी मतलब मोस्टली क्लासेस लाइक यहाँ से ही दिख रही है।
हाँ हाँ अच्छा वेरी गुड, चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ये है कि भैया बीच में क्लासेस में गैप आ जाए तो यह यहाँ आके सो जाएगी, रेस्ट कर लेगी। हमने आइकिया के बेड वगैरह कैबिनेट्स वगैरह सब ऑर्डर कर दिए, इधर आके सेट हो जाएगा। ये किचन बनी बनाई मिली है और साथ में ये बाथरूम है, पूरा इसका प्राइवेट पर्सनल स्पेस हो गया, जो कि बाकी आप लगा लो कि जो स्टूडेंट्स आए हैं उनको जब मिले तो उनको प्राइवेट तो कुछ अवेलेबल था ही नहीं, और अगर उनको शेयरिंग में भी लेना पड़ा तो यहाँ से 20 मिनट दूर, 25 मिनट दूर, कहीं तो एक एक घंटा दूर भी हैं, और वो भी 450 यूरोज़ के आसपास जो है, कहीं तो 500-500 यूरो भी एक महीने के पे कर रहे हैं, मगर इसको 405 यूरो के अंदर मिल गया, जिसके अंदर इसकी बेसिक कंजम्पशन ऑफ पानी, बिजली और हीट इंक्लूडेड है to a certain level minimum जो भी देती है, मगर उसके ऊपर अगर करेगी तो पैसे फालतू। और एक चीज़ ये भी कि 50% के आसपास जो इसके कोर्स में बच्चे हैं वो एशिया से हैं, नॉट नेसेसरली इंडिया और नॉट नेसेसरली साउथ एशिया, पूरे एशिया की बात। इसीलिए ग्रूमिंग जिसे कहते हैं ना, वही अलग लेवल की होगी बच्चों के कि भाई आपके जो क्लासमेट है दुनिया भर से आए इकट्ठे हुए हैं, सबके कल्चर, सबके रिलीजन, सबके विचार, सबकी अपब्रिंगिंग, सबके सोशल नॉर्म्स, ट्रेडिशंस जो है इनके बारे में जानने को मिलेगा। और बढ़िया जो है ना माइंड ग्रेजुएशन में ही बंदा आ जाए तो शुरू से ही। अब बस ये है कि इंडिपेंडेंट रहना है पूरी ज़िंदगी जो है, कहती है मैं 2-3 दिन से ज़्यादा कभी फैमिली के बिना रही नहीं, कभी फ्रेंड्स के साथ नाइट आउट जो है किसी के घर रहने चले गए तो चले गए पढ़ाई वढ़ाई करने के लिए या छुट्टियों में, बट अदरवाइज रही नहीं है। बट मेहनत करो and wish you all the best. I think that's the all the information.
And like a huge thank you to you
अरे यार छोड़ना पागल है, नाम के पीछे मनोचा लगता है हमारी बेटी की तरह है।
because like ये कुछ भी मतलब कुछ भी लाइक अगर ये अपार्टमेंट मिला है मेरे को इतना अच्छा तो ये आप लोगों की वजह से मिला है।
हम्म।
And if Ali uncle is watching this video thank you to you too and या
अली भाई, हाँ भाई साहब, अली भाई ने बड़ी हेल्प करी है वो वाकई। हमारे सब्सक्राइबर्स होते हैं हर जगह, हम कहते हैं कि अभी थोड़ी सी हमारी हेल्प करने पहुंच तो प्यार है हमारी, यही कमाई है, आ जाते हैं हमारे लिए और कर देते हैं, बाकी फैमिली के लिए तो करना ही करना है।
या और लाइक मेरे साथ ऐसा भी हुआ था uh, मेरे कुछ नोन्स थे um, जिन्होंने मेरे को बहुत डीमोटिवेट करा था कि यहाँ पे ऐसा है वैसा है जर्मन्स बहुत रूड है बट मेरा एक्सपीरियंस तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा है अभी तक।
हम्म। क्यों? हम्म। अब तो ठीक है, अब जो नई जनरेशन है ना, हो सकता है पहले होता हो, अब तो सारे बहुत
जिन्होंने मेरे को पहले वीडियो में देखा है उनको लगता है मैं कैमरा शाय हूँ but in person I am a very extrovert person.
हम्म। हाँ ठीक है, नहीं कैमरा से तो हो जाता है वैसे भी थोड़ा सा, बट ठीक है, इसकी हमने देखा है वहाँ पे कितनी यारी दोस्ती है इंडिया में, और मुझे पता है अगली बारी जब हम आएंगे यहाँ पे तो इसका काया पलट हो चुका होगा, तो
तो या या लाइक ट्रिप पे भी गए थे हम लोग तो इतने कल्चर और डाइवर्सिटी के स्टूडेंट्स मिले और या।
सबसे दोस्ती वोस्ती हो गई। चलो वो बाकी जैसे जी कनाडा वगैरह में अगर आप मास्टर्स करते हो तो 3 साल का वर्क परमिट मिल जाता है, एक डिप्लोमा के बाद 1 साल का।
बढ़िया, वेरी गुड।
यहाँ पे जहाँ तक मेरा ख्याल है 18 महीने के आसपास है ग्रेजुएशन के बाद, मगर उसके बाद बंदा मास्टर्स भी कर सकता है फ्री में। मगर अगर आप यहाँ से यूनिवर्सिटी की एजुकेशन ले चुके हो तो जो एम्प्लॉयबिलिटी रेट यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स के लिए है वो 81.5% के आसपास है, जो कि यूरोप का सेकेंड हाईएस्ट है, तो इसलिए प्रॉस्पेक्ट उस लिहाज से भी ठीक।